यह वीडियो में हम बिजनिस मैथमेट्रिक्स के मैट्रिक्स टॉपिक से जो है MCQs प्रैक्टिस करेंगे तो यह वीडियो का पार्ट वन है पार्ट टू भी इसका हम लिख आएंगे तो चले स्टार्ट करते हैं तो देखिए सबसे पहले चीज की याद रखेगा कि कोई भी आपको MCQs solve करने हैं तो आपका concept clear होना चाहिए उसके definitions, उसके types, उसके formula, उसकी characteristics यह आपको याद होने चाहिए तभी आप जो है answers कर पाएंगे और दूसरी चीज की question जोई नहीं है कि exactly जैसे यहाँ पर आपको MCQ दिख रहे हैं यह question है चार option है तो exactly ऐसा आजाए आपको questions को समझना है और उसका exact answer याद रखना है क्योंकि options जो बाकी जो गलत option से वो change कर दिया जा सकते हैं आपको पता होगा तो अगर कोई दूसरा option भी आ जाएगा तो पता होगा तो आप उसको सही से टिक कर पाएंगे तो चलिए start करते हैं तो पहला question है collection of data arranged into a fixed number of rows and column refers to तो देखिए यहाँ पर क्या है कि collection of data यानि कि data जो कि arrange होते है ए फिक्स number of rows और column में उसको क्या कहते हैं तो बटाओ वाइस जावात है यह सबसे easy question है उसको कहते है option a matrix उसको geometry max mini business में उसको क्या कहते है option a matrix और अगर यही plural sense में होते हैं कि अग्या क्या है collection of data है one three three four three four three four यह क्या है collection of data है अब यह क्या है एर्चे रो समझेगी समäणिख है और मैट्रिक्स में बहुत सारे होते हैं उसको क्या के आगते हैं मैट्रिक्स कहते हैं plural form में सको matrices कहते हैं ओके next question हम देखेंगे each number that make up matrix is called यानि कि जो आपने भी देखा था कि उस पर जो numbers थे 1 1 1 3 4 3 3 4 वो number क्या कहलाते हैं option A row option B column option C inverse matrix option D element of matrix तो each number that makes up matrix यानि कि उस सारे numbers जिनका use करके matrix बनता है उसको कहते है option D element of matrix यानि कि 1 1 1 3 4 3 3 3 4 अगर हम इनको individually बात करें यह क्या है element है कि इसके matrix के और इनको जब हम row column में arrange करते हैं तो क्या बन जाता है matrix बन जाता है okay तो element of matrix यानि कि 1 1 3 3 4 यह सब इच number जो होते हैं वो element of matrix कहलाते हैं next है elements of matrix are have specific location identified by there तो जो element of matrix होते है यानि कि जो भी digits थे वो कौन से उनका एक specific location होता है उसको उनके location को कैसे identify किया जा सकता है respective row यानि कि जो जिस row में है उससे identify करोगे respective column जिस column है उससे identify करोगे या row number और column number से identify किया जाता है तो option c होगा respective row and column number ठीक है next है the matrix is an arrangement of numbers in तो जो matrix होता है वो arrangement of numbers होता है किस में तो जैसे कि भी बताए row and column में तो यहाँ पर क्या होजागा option option a m rows and n columns तो m rows और n columns में arrangement को show करता है कौन matrix in the given matrix 1 3 3 is तो यहाँ पर जो matrix दिया गया है यहाँ पर देखिए आपको बताना है कि 1 3 3 यानि यह जो 1 3 3 की values है जो series है वो क्या है row 1 है column 1 है column 2 है row 2 है तो 1 3 3 जो matrix में show कर रहा है वो क्या है वो row 1 है वो row 1 कहलाता है इसी तरह किसे अगर 1 1 1 आपसे पूछा जाता तो वो क्या हो जाता है column तो row हमेशा क्या होता है horizontally होता है column क्या होता है vertical line में होता है in the given matrix 3 3 4 is तो अब 3 3 4 है कि सबसे last वारा देखिए तो 3 3 4 हो क्या हो जाएगा तो बटाब बनेसे बात है अभी चैस्स पताए क्या है 334 column 3 column 1 1 1 1 हो गया column 2 3 4 3 column 3 334 एक तो गरेक्ट option क्या जाएगा option C column 3 represent by number n तो तो देखिए column 1 क्या होता है देखिए अब vertical में क्या होता है column और क्या कहता है horizontal में क्या होता है row होता है तो यह आपको याद रखना है कि row की बात हो रही कि column को बात हो रही तो column कौन सा है row कौन सा है यह आपको पुछा जा सकता है next है elements of a matrix in a given matrix set is represent by तो जो elements of matrix होते हैं कि जबी matrix में उसको कैसे represent करते हैं option a amn option b anm option c arc option d none तो आपने पढ़ा होगा matrix में कि elements of matrix को कैसे चो करते हैं amn यानि कि rows and column तो cat option option a हो जाएगा next है when the number of rows and the number of column of a matrix are equal the matrix is तो जब number of rows और number of column जब किसी matrix से equal होते है यानि कि m is equal to n तो उस matrix कि क्या कहते है square matrix अभी type of matrix यह question है square matrix, row matrix, column matrix या फिर none of this तो जब किसी भी matrix में number of rows जो जो है वो एककल हो जाते है number of column कहाने कि 3 rows 3 column 2 rows 2 column तो उसको क्या कहते है option a square matrix इस तरह किसे देखे तहाँ पर देखे 3 rows है और 3 column है row 1, row 2, row 3, column 1, column 2, column तो यहाँ पर m is equal to n तो क्या हो जाएगा यह square matrix कहलाता है next question आपका if there is only one column in a matrix it is called अगर किसी matrix में सिर्फ एक column है सिर्फ एक column है तो उस matrix को क्या कहेंगे row matrix, column matrix, square matrix, rectangular matrix तो वीजी question है बटाओ भीज़ बात है जब एक ही column है तो उसको क्या कहेंगे column matrix तो यह column matrix 1, 3 यानि कि क्या हो जाएगा यह vertical line में हो जाता है तो column matrix कहलाएगा A, M, N यानि पहले rows आएगा फिर कहाएगा आपका column तो row into column होता है ठीक है row into column जो matrix होता है कैसे row into column तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 4 into 3 row क्या है 4 column क्या है 3 तो correct option क्या हो जाएगा option C 4 into 3 हो जाएगा next है if the number of rows of a matrix is greater than the number of column then the matrix is called अब number of rows जो है वो किसी भी matrix का वो number of column से जादा है suppose करें कि 4 row है और 3 column है तो उस matrix को क्या कहोगे row matrix, column matrix, rectangular matrix या फिर option D square matrix तो यहाँ पर correct option क्या जाएगा option C rectangular matrix किसी भी matrix में अगर number of rows और column एक दूसरे के बराबर नहीं है rows जादा है और क्या कहते हैं column कम है तो उस case में क्या हो जाएगा rectangular matrix कहलाता है M is not equal to N next question है a diagonal matrix in which all the diagonal elements are equal is A except 0 N यानि कि एक diagonal matrix जहाँ पर जो diagonal होता है यानि कि जो आप देखते होंगे कि left side में उपर से right side में आप नीचे आते हो तो बेच में जो line बनती है किसी matrix में उसको diagonal कहते है तो वो diagonal matrix में अगर किसी भी matrix में वो diagonal elements जो होते है वो equal है यानि 0 नहीं है 1 नहीं है बाकि कोई भी number हो सकता है और diagonal में तीन हो equal हैने कि 555 हो गया 666 हो गया तो उस case में उस type के matrix को क्या कहते है तो caret option क्यों हो जाएगा option A scalar matrix column matrix unit matrix और फिर none of this option है option A scalar matrix इस type के matrix क्यों क्या कहते है scalar matrix कहते है यानि कि जहाँ पर diagonal element same होता है आप देखे diagonal matrix है ABC तो यह ABC जो है वो diagonal path को show करता है अब वो scalar कब हो जाएगा जब तीनों ही element उस diagonal पर AAA हो जाएगे तब देखे diagonal matrix में ABC यह diagonal line वाली यही चीज़ होती है अगर इस तरीके से बाकि उपर 0 है नीचे 0 है या फिर कोई भी दूसर नमबर हो सकता है ABC वो line है तो उस diagonal पात कहते हैं तो अगर वही ABC वाली value तीनों ही AAA है या फिर तीनों ही BB है या फिर तीनों ही CCC है तो उस case में उस type के matrix को क्या कहते है a scalar matrix कहते है तो ए diagonal matrix in which all the elements of principal diagonal are same but neither 0 nor unity is known as scalar matrix तो यह आद रखिएगा ठीक है next है a square matrix which has non-zero element in principal diagonal and 0 element above and below the principal diagonal is called a क्याने कि आपको उताना है कि कोई भी square matrix जहां पे जो diagonal होता है जो भी आपने देखा कि ABC वाला path था वो ABC element जो है वो principal diagonal जो है वो 0 element नहीं होता है और बाकि जो ऊपर और नीचे होते हैं उस diagonal के diagonal के ऊपर जो elements होते है और diagonal के जो नीचे elements होते है वो क्या होते है 0 होते है तो उस type के हम square matrix को क्या कहते है diagonal matrix rectangular matrix null matrix यह फिर triangular matrix तो उस type के matrix को हम कहते है diagonal matrix आप देखिए क्या है कि 184 यह diagonal path हो गया तो 184 यह non-0 यानि कि यहाँ पर 1 है diagonal matrix कहते है next है a diagonal matrix in which all the diagonal elements are equal is तो फिर से ही question पूचा गया कि diagonal matrix जहाँ पर सारे diagonal elements जो होते हो equal होते है तो क्या होगा तभी आपने देखाता क्या है scalar matrix ठीक है scalar matrix देखिए 222 diagonal पर है 3 3 है 5 5 5 5 है तो क्या हो जाता है scalar matrix कहलाता है matrix in which the principal diagonal element are unity 1 is तो ऐसा matrix जो उसमे principal diagonal जो होता है वो सभी elements क्या होते है diagonal के 1 1 1 होते है उस type के matrix को हम क्या कहते है unit matrix identity matrix scalar matrix या फिर both A and B तो देखिए ऐसा matrix ऐसा square matrix जहाँ पर principal diagonal के element होते है वो सिर्फ 1 1 1 हो तो इसको unit matrix भी कहते है और कहीं कहीं पर इसको identity matrix भी कहते है तो करेट option कह जाएगा option D both A and B तो देखिए 1 1 diagonal पर क्या है 1 1 3 by 3 का अगर आपका row and column है तो 1 1 1 इस तरह किसे होगा तो इस type के matrix को हम कहते है unit matrix है फर जो है इसको identity matrix कहते है और इसको हम normally I से denote करते है इस type के matrix को किससे denote करते है I I से denote किया जा next question है a matrix in which all its element is equal to 0 refers to तो यानि कोई भी ऐसी matrix जहाँ पर उसके जितने भी elements होते है elements of matrix वो क्या है 0 है तो उस case जितने भी type के matrix है सभी में क्या है वो 0 0 value है elements of matrix के तो इसको कहते है null matrix या फिर 0 matrix कहते है a symmetric matrix is represent as तो symmetric matrix को हम कैसे represent करते हैं आपको बताना है amn is equal to amn amn am0 या फिर option d none तो देखे symmetric matrix symmetry में same symmetry में इसके होता है same यानि कि आप उसके row और column को position change कर दोगे तो भी हो क्या होगा exactly जैसे पहले दिखता था वैसे ही दिखेगा तो बटाओ बैस वाते हैं पर क्या हो जाएगा get option option a amn is equal to amn तो symmetric matrix देखिए आप चाहे row को column में put कर दीजे column वाले values को row में put कर दीजे तो आपको value same मिलेगी देखिए 1, 2, 6 को अगर आप जो 1, 2, 6 है row 1 है उसके value को column 1 में लिखे 1, 2, 6 तो देखिए same आएगा तो इस type के matrix को आप कहते हैं symmetric matrix कहते हैं next equation है find the value of x, y and z from the following equation तो देखिए नीचे equation है यानि दो matrices दिए गए है 4, 3, x, 5 y, z, 1, 5 तो यहाँ पर देखिए 2 into 2 दोनों ही matrix कहा है 2 by 2 के है यानि कि 2 rows, 2 column 2 rows, 2 column दोने equation है यानि कि दोनों matrices कहा है equal है अब यहाँ पर आपको x जो यहाँ पर पहले वाले matrix में x है और दूसरे वाले में y और z है इनकी values calculate करनी है तो क्या होँ सा correct value होगा तो देखिए जब equal होता है तो but obviously बात है क्या होता है कि यह दोनों equal है तो x की value क्या हो जाएगी 1 और वहाँ पर y की value क्या हो जाएगी 4 और वहाँ पर z की value क्या हो जाएगी 3 यह हम अब कर सकते है equal तो यहाँ पर get option क्या हो जाएगा option b x is equal to 1 y is equal to 4 z is equal to 3 since matrices are equal their corresponding elements are equal जब matrices equal होता है तो दुनकी corresponding elements भी क्या होंगे equal होंगे तो answer क्या हो जाएगा 4 is equal to y 3 is equal to z x is equal to 1 अब यहाँ पर देखिए x जिस position पर दूसरे वाले matrices इसे आपको x की value होगी x की position पर यह आप x की value माल लेंगे इसे दरगे सब y जो यहाँ पर दूसरे वाले matrices में y की value उस वाले position पर दूसरी वाले matrices में जो भी रेल्योगी उसको आप माल लेंगे तो y की position पर दूसरे मैटरे में क्या है 4 जेट की पोजिशन पर दूसरे वाले मैट्रिक्स में क्या है 3, तू अहीं वैल्य हो जाएगी, तो करेट ऑप्शन क्या जोगा, X is equal to 1, Y is equal to 4, Z is equal to 3, तो इस ताइप के कोश्चन भी पुजा जाकते हैं, तो इस तरीके से जो है किसे भी मैट्रिक्स का, उसको आप कैसे रिप जाता है, नेक्स्ट है, for 2 into 2 matrix, the determinant of A is equal to, तो 2 by 2 के matrix है, यानि कि A11 है, A12 है, A21, A22 है, तो इस determinant of A कैसे रिपरेजन किया जाएगा, इसके लिए, A11 into A22 is equal to A21 into A12, यानि फिर A11 into A22 minus A21 into A12, या फिर A11 into A22 plus A21 into A12, या फिर A11 into A22 divided by A21 into A12, तो आपको बताना है, यह 11, A21, A12 भी क्या है, रो जाओ कॉलम है, A11 आने की A, रो 1, रो कॉलम 1, A12 आने की A, रो 1, कॉलम 2, इस तरीके से उसको रिपरेजन करते हैं, उसकी रोकेश को, तो आपको फिलाल यह बताना है, कि 2 by 2 का मैट्रिक्स है, तो डिटर्मिनेंट ओफ A को हम कैसी रिपरेजन करेंगे, तो अगर आपने डिटर्मिनेंट का फॉर्मला पढ़ा है, तो आप आसानी से बता सकते हैं कि डिटर्मिनेंट ओफ A क्या हो जाएगा, दकरेटाशन is option B, A11 into A22, यानि कि वो diagonal उसके just opposite में, जो है, A11 के बोजमिनेंट क्या है, 22 है, और A21 के बोजमिनेंट क्या है, 12 है, तो आप इन दोनों को cross multiply करेंगे, और फिर माइनस कर देंगे एक दूसरे से, तो A11 into A22 minus A21 into A12, तो यह क्या हो जाएगा, डिटर्मिनेंट ओफ मैट्रिक् करते हैं, if A is a singular matrix, then determinant of A is, अगर A जो है, वो singular matrix है, तो जो है, आपका determinant of A की value क्या होगी, 0, 1, any positive value, या फिर any negative value, तो किसी भी singular matrix के लिए A की value, जो है, वो क्या होती है, determinant of A क्या होगी, 0 होगी, देखिए, कैसे, अब अब determinant of A का इन जानते थे, तो 1 into 2 करेंगे, फिर 1 into 2 जाता है, तो value क्या हो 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 जाता करेंगे फिर 3 x 2 करेंगे और उसके बाद माइनस कर देंगे तो क्या जाएगी वैल्यू 4 आ जाएगी तो यह क्या हो गया नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स कहलाएगा ठीक है next question है the determinant of matrix a will be 0 if तो किसी भी matrix का determinant 0 होगा कब option a an entire row is 0 जब पूरा का पूरा row 0 होगा यानि कि उसके element जो होगे वो 0 होगे option b है two rows और column are equal दो row या फिर दो column जो होगे option c a row और column is a constant multiple of another row और column यानि कि कोई भी row column जो है constant multiple होगा किसी दूसरी row और column का या फिर option d all of the above तो ये condition है इसको आपको याद करना होगा कि determinant of a किसी भी matrix का जो determinant है वो 0 होगा अगर ये तीनों ही condition फुल्फिल हो रही होगे तो get option क्या जाएगा option d all of the above तो ये कुछ important mcqs थे matrix topics है और भी है matrix topics हैं numerical questions भी लेके आएंगे wish you all the best keep watching subscribe the channel for more videos thank you